आप सब को जैमसी की प्रभु का धनेवाद करते हैं इस सुन्दर सुभा के लिए कि प्रभु ने हम एक नई सुभा को हमारे जीवन में दिया और हम धनेवादी हैं कि रात भर संभाल कर परमेश्व ने ये नई सुभा हम सब के जीवनों में जोड़ी इस बात के लिए उस पर परमेश्व पिता का धन्यवाद करें आईए हम सब मिलकर परमेश्व की स्तूती के लिए भजन गाएं गिन गिन के स्तूती करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तुने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए अब तक तुने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए गिन गिन के स्तूती करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तुने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए अब तक तुने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए प्रभू धनेवाद करते हैं पिता ये आरादना प्रभू तुझे ग्रहन योग्य हो येशु मसी के नाम से मांगते हैं आमें आईए हम सब मिलकर परमेशुर के वचन को सुने और आज मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ कि परमेशुर की योजना कभी विफल नहीं होती है परमेशुर की योजना को कोई भी रोक नहीं सकता परमेशुर की योजना कभी असफल नहीं होती है यहां पर कुछ इस परकार से लिखा तब आयूब ने यहवा को उत्तर दिया कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती आयूब परमेश्वर से कहता है कि मैं जानता हूँ परमेशर कि तू सब कुछ कर सकता है तेरे लिए कुछ भी बात असंभव नहीं है और तेरी युक्तियां, मतलब तेरी योजनाएं, तेरे जो प्लान है उनको कोई भी ब्यक्ती या फिर कोई भी रोक नहीं सकता है चाहिए वो कोई भी हो परंद परमेशर की योजना को कोई नहीं रोक सकता उसकी योजना का कोई खंडन नहीं कर सकता है उसकी योजना को कोई टाल नहीं सकता है हम इस बात पर विश्वास करते हैं कि परमेशर के पास मेरे जीवन के लिए एक विसेश योजना है और उस योजना को परमेशर हमारे जीवन में पूरा करेगा और उस विसेश योजना को कोई भी रोक नहीं सकता है यहां तक कि सैतान भी उस योजना को नहीं रोक सकता है ये शुमसी के लिए परमेशर की योजना थी कि ये क्रूस पर चड़ाये जाएगा और इसके दोरा मनुश्य जाती उद्धार पाएगी परन्तु सैतान ने इस योजना का खंडन करना चाहा इस योजना को रोगना चाहा परन्तु वो असफल हो गया वो विफल हुआ वो उस योजना में सफल नहीं हुआ परन्तु हमारा प्रभ येश्य मसी जिसके लिए परमेश्य की योजना थी कि मनुश्यों का उद्धार करेगा मनुश्यों का छुटकारा करेगा उसके लिए वो योजना पूरी हुई सैतान ने बहुत बार उस योजना का खंडन करना चाहा परन्तु परमेश्य की जो योजना है उसे कोई टाल नहीं सकता, उसका कोई खंडन नहीं कर सकता, उसे कोई तोड नहीं सकता, उसे कोई भी रोक नहीं सकता, इवन सेतान भी उसका कुछ नहीं कर पाया, रंत में परमेश्व ने मनुश्यों के उध्धार की जो योजना थी उसे पूरा किया, और सेतान हार गया, उस जिसके लिए उसने आपको और मुझे चुना है, जिसके लिए उसने आपको और मुझे को बुलाया है, उस योजना को आपके जीवन में पूरा करने के लिए कोई भी नहीं रोक सकता है, यहां तक कि सातान भी आपको नहीं रोक पाएगा, उस लक्ष को प्राप्त करने के जो Permesher ने आपके लिए बनाया है हलंकि आपको कुछ परिस्थितियों से गुजरना पड़े हलंकि आप गिरेंगे पिरंतु परमेशर फिर से उठाएगा हलंकि आप गलतियां करेंगे हलंकि आपके जीवन में बहुत सारी कठिन परिस्थितियां आ सकती है परंतु परमेशर का वचन कहता है कि जो योजना उसने आपके लिए बनाई है वो कभी भी विफल नहीं होगी असफल नहीं होगी वो हमेशा आपके लिए सफल ही होगी यदि आप परमेशर में बने हुए हैं तो यदि आप उससे प्रेम करते हैं तो अयूब के जीवन में बहुत सारे विपत्तियां आई स्यतान ने उसकी परिक्षा की और बहुत सारे विपत्तियां संकट उसके जीवन में आई बिमारियां, दुख, परिशानियां उसके जीवन में आई परंदो वो परमेशर से प्रेम रखता था तो परमेश्र की योजना उसके जीवन में पूरी हुई कोई भी परमेश्र की योजना को उसके लिए रोक नहीं पाया परमेश्र की योजना थी कि मैं अपने धर्मी जन को आसिसित करूंगा तो उसने बाद में भी उस ब्यक्ति को आसिसित किया हलांकि सैतान ने उससे सब को छीन लिया परंदु परमेशर ने फिर से उसे दोगुना आसिसित किया परमेशर की योजना थी इसराइलियों के लिए कि उन्हें मिसर की गुलामें में से छुडा करके लाया जाए तो राजा फिरॉन भी उनका कुछ नहीं कर पाया उन्हें रोक नहीं पाया लाल समुद्र भी उनको नहीं रोक पाया जंगल भी उनको नहीं रोक पाया परमेशर की योजना को कोई नहीं रोक पाया यूसुप के लिए परमेशर के पास ये एक योजना थी कि मैं उसे एक राजा बनाऊंगा या फिर एक अधिकारी बनाऊंगा या फिर मैं उसे आसिसित करूंगा तो उसके भाई जो उसे बैर रखते थे वो भी उसका कुछ नहीं कर पाए और मिसर में जहां वो गुलामी में था वो भी उसकी योजना को नहीं रोक पाए यहां तक कि वो जब उसके गलत आरोप लगाया गया और जब वो जेल में भी था तब भी कोई उसको रोक नहीं पाया क्योंकि वो परमेशर से प्रेम रखता था योना के लिए परमेशर के पास जो योजना थी, योना खुद भी उस योजना को नहीं रोक पाया, समुद्र उस योजना को नहीं रोक पाया, उसी परकार जो योजना परमेशर के पास आपके लिए और मेरे लिए वो भले की है, हमारे लाब की है, और परमेशर उस योजना को पूरा करेगा उस योजना को कोई भी नहीं रोख सकता है कोई भी उस योजना का खंडन नहीं कर सकता है अपने हिर्दे में ये विश्वास रखें कि परमेशर ने जिसलिए मुझे बुलाया है परमेशर उस योजना को मेरे जीवन में पूरा करेगा मिलकर प्रात्ना करें करते हैं प्रभू हम घटे तू बड़े प्रभू हमारे जीवनों से पिता तेरे नाम की महिमा होने पाए प्रभू जी आज की सुभा में प्रभू जितने भी लोग स्प्रात्न को सुन रहे परमेश्व पिता तेरे नाम से हर एक जन को हर एक परिवार को छोटों से लेकर बड करते हैं पिता परमेश्वर आज की सुभा में प्रभू आप प्रभू अपने सुक सम्रिद्धी अपनी आशिशों से हर एक को प्रभू जी त्रिप्त करें पिता परमेश्वर हर एक के जीवन में अपनी आशिशों को आप दे मेरे प्रभू जी प्यारे खुदावन आपकी उ प्रभू येशु आपकी योजनाओं से कोई भी उने अलग नहीं कर सकता है। हर एक के जीवन में पूरी हों पिता परमेशुवर आप हर एक की साहत और मदद करें परभू परमेशुवर बेस्ट परभू जो आपने सब के लिए रखा है परभू वो बेस्ट आप उनके जीवन में पूरा करें प्रभु जी हर एक को प्रभु परमेश्वर जो परमेश्वर ने आप के लिए चंगाई को रखा है परमेश्वर आप वो चंगाई उनके जीवन में दीजिए जो बेस्ट आप, बेस्ट लाइफ पार्टनर उनके जीवन के लिए रखा है प्रभू, वो आप उनके जीवन में दीजे परमेश्वर, जो प्रभू जी बेस्ट जॉब आपने उनके लिए रखा है प्रभू, वो आप उनके जीवन में दीजे, जो करजे को चुकाने के लिए एक न्यूक्त समय जो आपने किया है प्रभू वो उन्हें आप उनके जीवन में सब कुछ पूरा करें पिता परमेश्वर, बच्चों को आप उत्तम आशिशें दे प्रभू परमेश्वर, सब को आप बलेस करें और आपकी योजनाएं हर एक के जीवन में सफल होने पाएं प परमेश्वर, वो हर एक के जीवन में सफल होने पाएं प्रभू, हर एक के दुख को, हर एक की बिमारियों को, हर एक के कलेश को, हर एक की विपत्ती परिशानियों को आप दूर करें, आज पूरे दिन भर में आप हर एक के साथ में होई, हर एक को दुर घटना बिमारियों स पत्यों से बच्चाएं प्रभू ननिवात करते हैं कि आपने हमारी प्रात्ना को सुना उसका उत्तर हां और आमीन में दिया ये शुमसी के नाम से मांगते हैं आमीन आमीन और आमीन